इकॉमर्स यानि ओल्नाइन डिटेल कंपनियों पर लगाम लगाने के सरकारी फर्मान के असर का पहला अनुमार सामने आ गया है। किंद्र सरकार ने हालहे में विदेशी निवीश यानि FDI वाली इकॉमर्स कंपनियों के लिए नए नितिका एलान किया था। फरवरी में ये नए नियम लागू हो जाएंगे। इसके बाद उम्मीद है कि बजार में बैठे दुकानदारों को ओल्नाइन डिटेल से हो रहे नुकसान में कमे होगी। रेटिंग एजनसी क्रिसल के मुताबिक नए नियमों के लागू होने से रिटेल दुकानदारों की बिक्री में डेर से दो फीसदी बढ़ोतरी की उम्मेद है। यानि ओफलाइन डिटेल कारोबार में सीधे सीधे दस से बारा हजार करोड रुपिय तक का इजाफा इन नए नियमों के आने से हो सकता है। क्रिसल के मुताबिक बढ़ोतरी का ये असर 2019-2020 में दिखाए देगा। दिसंबर में सरकार ने ने नियमों का एलान किया है। इसमें फिलिपकार्ट और अमेजन जैसी ऑनलाइन कम्पनियों को उन कम्पनियों के प्रोडक्स बेशने से रुका है जिन में उनकी हिस्सेदारी है। इसी धरां उन्हें किसी प्रोड़क्ट की केवल और केवल अपने प्लैटफॉर्म पर बिक्री के खरार से भी रोका गया है अब दुकानदारों को उम्मीद है कि आफलाइन और ओनलाइन बजार को साथ में मुकाबला करने का मौका दोएगा क्रिसल ने खुदरा बजार को ने नियमों से फायदा पहुँशने की बात कही है तो ये आउनलाइन कम्पनियों के नुकसान का आग्रा भी पेश किया है क्रिसल रैटिंग के मुताविक सखत निती की बज़ा से ए रिटेल इंडस्ट्री की बिकरी का लगभग 35 से 45 प्री सबी हिस्सा पर भावित हो सकता है ये आग्रा 35 से 40,000 करोड रुप्य के बराबर होने की आश्रण का क्रिसल लेज़ता आई है हालकि ये पूरा नुकसान आफ लाइन का फायदा नहीं बनेगा क्योंकि कुछ विकल्पों का इस्तेमाल इ-कॉमर्स कमनिया कर सकती है इनके जरिये वो सरकारी नियमों की बाधा को कुछ हत तक चक मदेने में कामियाब हो सकती है इससे उनको अपने रुकसान के बड़े हिस्ते की भरपाय का मौका मिल सकता है ब्यूर रपोर्ट आज तक